हेलो एवरीवन, मेरा नाम अजय सिंह गौड़ है और ये मेरे मौसा जी हैं ओम प्रकाश शर्मा जी। इनका काफ़ी टाइम से लिगामेंट्स के रिगार्डिंग बहुत इश्यूज चल रहे थे, इनके दोनों नीज में बहुत प्रॉब्लम थी, तो उसके रिगार्डिंग बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया गया बट कोई रिजल्ट उस बेसिस पे निकला नहीं है। आफ्टर दैट हमें यहाँ का पता चला, गिन्नी orthopaedic hospital जो है, बेस्ट ट्रीटमेंट बढ़िया लगा। आ, इनके अभी हाल फिलहाल काफ़ी रिलीफ है इनको इस चीज़ के लिए। ऑपरेशन बहुत अच्छा सक्सेसफुल हुआ है, उसके लिए यहाँ इस हॉस्पिटल के लिए हम लोग बहुत शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने अपने बेसिस पे भाई अपना बेस्ट एंड बेस्ट ट्रीटमेंट हमें प्रोवाइड कराया गया है। बाकी मौसा जी बताएंगे कि कैसा इनको फील हो रहा है। मौसा जी बताओ कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है?
अच्छा, बहुत अच्छा लग रहा है, रिलीफ है।
दरअसल क्या है कि आ, मेरे मौसा जी के पड़ोस में रहते हैं आ, शकुंतला शर्मा जी, तो उनकी रेफरेंस बेसिस पे, क्योंकि उनका भी ऑपरेशन यहीं पे हुआ था, तो अब उनका सक्सेसफुल हमें दिखा, तो उस आधार पे हम फिर आ, उनके रिगार्डिंग बेसिस पे हम लोग यहाँ पे इनको लेकर के आए। यहाँ पे इनके एक्चुअली ट्रीटमेंट के पर्पस के लिए बातचीत हुई थी, ट्रीटमेंट बढ़िया हुआ है। स्टार्टिंग में पहले इनको प्रॉब्लम चल रही थी उस टाइम पीरियड में, लेकिन अब जब से ये ऑपरेशन ऑपरेशन में किसी भी तरह का इनको कोई पेन वेन या इस तरह की कोई भी चीज़ हुई नहीं है और बेस्ट एंड बेस्ट है, मैं इतना बोल सकता हूँ शॉर्ट में। दरअसल क्या है, मेरे मौसा जी जो है राजस्थान गवर्नमेंट से रिटायर्ड है ना, पीडब्ल्यूडी ऑफिस में थे और उसके बाद में इनको एक्चुअली मेडिकल क्लेम मिला हुआ है RGHS से, तो उस बेसिस पे आ, इन्होंने ट्रीटमेंट अपना करवाया है और हॉस्पिटल की तरफ से किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा चार्जेस या ऐसा कुछ भी नहीं लिया गया। आ, उसके लिए भी हम बहुत शुक्रगुजार हैं और जो भी है बिल्कुल बेस्ट एंड बेस्ट सर्विसेज हमें लगी हैं। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ के जो इनके डॉक्टर साहब हैं प्रद्युम्न सर, तो इनसे जब हमने ट्रीटमेंट लेना स्टार्ट किया था तो इनका बहुत अच्छा फ्रेंडली बिहेवियर है, मतलब बहुत कोऑपरेट करके चलते हैं। मतलब एक तरह से देखा जाए तो एक फैमिलियर पॉइंट बेसिस पे भाई पेशेंट्स के साथ में बहुत इन्वॉल्व होकर के बात करते हैं, तो वो चीज़ एक सबसे बेस्ट चीज़ लगी। सेकंड थिंग इज के यहाँ का स्टाफ भी बहुत फ्रेंडली है, बहुत कोऑपरेट करके चले हैं हर एक चीज़ के बेसिस पे। साफ सफाई भी बहुत इन्होंने, मतलब अगर मैं आपको कहूँ तो बिल्कुल घर जैसे घर में रहते हैं उस तरीके का माहौल है और साफ सफाई के बेसिस पे भी बहुत कुछ है। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा खुद का भी चैनल है देसी म्यूजिक कंपनी, उसके अंदर आपके मेरे से रिलेटेड जो भी हैं, जो भी मुझे जानते हैं, प्लीज़ आप यहाँ पे अपना जो भी ट्रीटमेंट हो आप यहाँ पे करा सकते हैं। Thank you so much.